Hello everyone, welcome to YouTube study. आज की इस वीडियो में UP board class 10th के स्टूडेंट के लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। आप देख सकते हैं ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं 2010, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 इतने बार ये बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है। और इस वीडियो में काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं जो कि बोर्ड एग्जाम में हर बार पूछता है। और ये जो आप देख रहे हैं 2020 का पेपर हिंदी का 801 एमबी कोड का है। और मैं आपको दिखा दे रहा हूँ इसमें जो आपका बोर्ड एग्जाम में संस्कृत में जो क्वेश्चन आता है 7 नंबर का, 7 नंबर प्रश्नोत्तर संख्या 7 का, उम, ख नंबर में इसमें लिखा होता है कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए, जो कि संस्कृत में उत्तर देना होता है और एक एक नंबर का होता है, एक एक क्वेश्चन यानी दो क्वेश्चन करना होता है, चार क्वेश्चन देता है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में देख सकते हैं भारतीय संस्कृत का संगमस्थली क्वेश्चन, न्यायन क वर्धते, चंद्रशेखर क आसित, ज्ञानम कुत्र स्वाभाविक। तो ये जो क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम 2020 में पेपर में आए हैं, सारे के सारे क्वेश्चन इसमें हम लेकर आ चुके हैं। काफी इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाली है, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिए अगर आप बोर्ड एग्जाम 2021 देने वाले हैं तो इस वीडियो को लाइक कर देना और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे ही डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तैयारी आपके साथ होता रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ जो क्वेश्चन लाए हैं ये संस्कृत में प्रश्न पूछा है और इसका जवाब संस्कृत में ही देना होता है। ठीक है, जो कि एक एक नंबर का ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछता है। और ये क्वेश्चन लाए हमें केवल 8 प्रश्न, काफी इंपॉर्टेंट है, इस आठों को जरूर तैयार कर लीजिएगा, बोर्ड एग्जाम में देखने को जरूर मिलेगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं फर्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है, आप पढ़ सकते हैं ऊपर क्या लिखा गया है। लिखा है कि चंद्रशेखर कह आसित, तो ये जो 2020 में क्वेश्चन पूछा है, 2019 में, 18 में, इतने बार पूछ चुका है। तो इसका आंसर कैसे लिखना है ध्यान से बस देखते रहिए। ठीक है, तो देखिए इसका उत्तर मैं बता देता हूं, आपको अच्छे से याद कर लेना है ताकि बोर्ड एग्जाम में छूटे ना। ठीक है, चंद्रशेखर कह आसित, तो इसका उत्तर हो जाएगा चंद्रशेखर प्रसिद्ध। तो यहाँ पर लिखेंगे चंद्रशेखर, ठीक है, चंद्रशेखर, यहाँ पर लिखेंगे प्रसिद्ध, प्रसिद्ध, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्रांतिकारी लिखेंगे, क्रांतिकारी, ठीक है ना, चंद्रशेखर प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्त, यहाँ पर लिखेंगे देश भक्त च, अब यहाँ पर चासित, ठीक है, देशभक्त चताचिस, ठीक है। अब इतना लिख देंगे, इसका आंसर हो गया। ठीक है, अब इसके बाद है सेकंड नंबर क्वेश्चन, काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर लिखा है कि भारतीय संस्कृत का संगमस्थली, ये भी बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है। अब इसका उत्तर देखिए यहाँ पर ध्यान से, बस बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस क्वेश्चन को जरूर लगा लीजिएगा। देखिए इसका हो जाएगा भारतीय संस्कृत, लिखेंगे भारतीय संस्कृत क्या लिखेंगे? भारतीय संस्कृत, अब यहाँ पर सर्वेशम, सर्वेशम ऐसे लिख देंगे। अब इसके बाद लिखेंगे मतावलंबीनम, ठीक है, इस तरीके से इसका आंसर दे देंगे, ठीक है। क्या लिखेंगे? भारतीय संस्कृता सर्वेशम मतावलंबियम, ठीक है, इस तरीके से इसका आंसर दे देंगे। अगला जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका थर्ड नंबर आप देख सकते हैं, लिखा है कि भारतीय संस्कृत मूलम किम अस्ति, तो इसका आंसर क्या लिखेंगे? यहाँ पर लिखेंगे कि विश्वस्त, पर लिखेंगे उत्तर, ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या लिखेंगे कि विश्वस्त, यहाँ पर विश्वस्त, ठीक है, विश्वस्त। अब लिखेंगे स्त्राष्टा, क्या लिखेंगे? स्त्रष्टा, ठीक है ना। अब ईश्वर, ईश्वर, ठीक है, एक एवं, देखिए संस्कृत का वर्ड है, ध्यान से बस देखते रहिए, एवं इति, ठीक है, इति। अब लिखेंगे भारतीय, भारतीय संस्कृते, संस्कृते, संस्कृते हो गया। अब इसके बाद लिखेंगे मूलम अस्ति, ठीक है। सारे के सारे क्वेश्चन रिवीजन जरूर कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर नंबर, क्या लिखा है इसमें कि सुवर्णस्य किम मुख्यदुखदम अस्ति, तो इसका आंसर कैसे लिखना है फोर नंबर का, तो देखिए लिखेंगे जनाह, उत्तर में लिखेंगे कि जनाह, जनाह, ठीक है ना, यहाँ पर जनाह लिखेंगे, जनाह सुवर्ण, सुवर्ण, अब लिखेंगे गुज्य या गुज्या, ठीक है, गुज्या सह, ठीक है, तोलयंती, क्या लिखेंगे? तोलयंती, ठीक है। अब इसके बाद लिखेंगे इति तस्य मुखदः, मुख्यदुआह लिखेंगे, मुख्यदुआह, ठीक है। अब लिखेंगे खम अस्ति, ठीक है ना, इस तरीके से इसका आंसर देना है। अगला क्वेश्चन है फाइव नंबर, यह कि वीरा केन पूज्यते, यहाँ पर आधा जर आएगा, ठीक है, वीरा केन पूज्यते, तो इसका आंसर क्या लिखेंगे, यहाँ पर उत्तर ध्यान दीजिएगा, लिखेंगे वीरः, वीरः वीरेण, वीरेण है, ठीक है ना, वीरः वीरेण, वीरेण पूज्यते, ठीक है, इस तरीके से इसका आंसर देना। अगला क्वेश्चन देखिए, लिखा कि पूरा पुरुराज केन सह युद्धम अकरोत, यहाँ पर युद्धम अकरोत है, ठीक है, इसका उत्तर यहाँ पर लिखेंगे, देखिए ध्यान से क्या लिखेंगे, पुरुराज, पुरुराज इस तरीके से लिखेंगे। अब लिखेंगे अलछंद्र, ठीक है, अलछंद्रण। अब लिखेंगे सह युधम, ठीक है, युधम अकरोत, अकरोत, ठीक है, इस तरीके से लिख देंगे। अब सेवन नंबर क्वेश्चन है, लिखा है कि पदेन वीणा किम दूरम याति, तो इसका उत्तर लिखेंगे कैसे, ध्यान दीजिएगा कि पदेन, पदेन वीणा, पदेन वीणा पत्रम, ठीक है ना, पत्रम दूरम याति, इस तरीके से लिख देंगे, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन है जो कि आठ नंबर, ठीक है, ग्रामीणम कह उपाहस्त, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस वीडियो को अपने दोस्तों में थोड़ा शेयर कर देना ताकि और भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेता रहूं। देखिए ग्रामीणम कह उपास्त, तो इसका उत्तर लिखेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, लिखेंगे ग्रामीणान, ग्रामीणान, ग्रामीणम एकः, एकः नागरिकः, नागरिकः उपाहस्त, ठीक है, हो गया इसका सारा का सारा क्वेश्चन का एक बार दो बार जरूर आप रिवीजन कर लीजिए, वीडियो को दो बार देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा सब कुछ, ठीक है। और इस वीडियो को शेयर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।